Success is hidden in your daily routine. आपकी जो सफलता है वो आपके डेली रूटीन में छुपी हुई है। जिस तरीके का रूटीन आप लोग फॉलो करते हैं या उसी तरीके की सफलता जो है वो आपको मिलती है। ठीक है, बात बिल्कुल सही है। अब खासकर जैसे आप स्टूडेंट्स के लिए अगर आपका जो डेली रूटीन है वो एक मतलब वेल प्लान्ड रूटीन है, एक शेड्यूल है, आप लोग उसमें डेली अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो सफलता आप लोगों को ज़रूर मिलेगी। अगर आपका शेड्यूल या रूटीन इस तरीके का है कि आप कभी पढ़ाई करते हैं, किस दिन नहीं करते हैं, आपका कभी मन होता है तो करते हैं, नहीं होता है नहीं करते हैं, इस तरीके का अगर आप लोगों का कोई रूटीन है तो फिर सफलता मिलनी मुश्किल है। ठीक है, तो मतलब जिस तरीके का आपका रूटीन होगा आपकी सफलता जो है उसी में छुपी हुई है। तो अपना एक डेली प्रॉपर रूटीन बना के चलें और उसके हिसाब से ही काम करें तो सफलता या सक्सेस आपको डेफिनेटली मिलेगी। चलो इसी बात पर 5 अगस्त 2024 का इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़ एनालिसिस आईना सीरीज़ हम लोग यहाँ पर शुरू करते हैं। और आज ज़्यादा आर्टिकल्स तो नहीं हैं, एक दो आर्टिकल्स हैं जो हमें देखने हैं, उन्हीं के बारे में हम लोग बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि हमारा जो करंट अफेयर्स OOkul का चैनल है वो आज रात के बाद आपको दिखना बंद हो जाएगा। तो इसलिए बेटर है कि अगर आप लोगों का कुछ बैकलॉग बचा हुआ है तो आज का दिन आप लोगों के पास पूरा है, आप उसको आज कवर कर सकते हैं। और अगर ज़्यादा बैकलॉग है तो फिर और भी ज़्यादा बेटर ये है कि आप जिस भी महीने का आपका कोर्स बचा हुआ है उस कोर्स को आप लोग परचेज़ कर लें। 60% ऑफ आपको मिल रहा है, आईना 60 कोड का यूज़ करके आप लोग 60% ऑफ में वो कोर्स ले सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग न्यूज़पेपर पर चलेंगे और आज के जो आर्टिकल्स हैं वो हम लोग देखते हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा मैंने आपको बताया कि आर्टिकल्स नहीं है, ये फ्रंट पेज है हमारा, इसमें कोई ख़ास आर्टिकल नहीं है। हम लोग सीधे जो है वो पेज नंबर 8 पर आएंगे, वहाँ पर मैं आपको एक न्यूज़ दिखाता हूँ जो आप लोगों के लिए काम की हो सकती है। एंड that is, मैं दिखा रहा हूँ पेज नंबर 8। ठीक है, यहाँ पर भी देखो इमेज के रूप में दी गई है, यहाँ पर आपको एक इमेज दिख रही है और इसमें लिखा गया है कि Indian air force personnel during a multinational military exercise that is Pitch Black 24 in Canberra Australia. तो सबसे पहली बात तो आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर एक मिलिट्री एक्सरसाइज का जिक्र किया गया है। ठीक है, हालांकि ये एक एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, इसका नाम यहाँ पर दिया गया है that is, क्या नाम दिया गया है, this is pitch black. ठीक है, 24 तो मतलब 2024 में हो रही है, एक्सरसाइज का नाम है वैसे Pitch Black, ठीक। इस एक्सरसाइज को जो है वो होस्ट करता है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की जो एयरफोर्स है वो इसको होस्ट करती है और ये एक मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, ठीक है। ये ध्यान रखना कि मतलब इसमें सिर्फ ऐसा नहीं है कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की ही एयरफोर्स जो है वो या वायुसेनाएं भाग लेती हैं, पार्टिसिपेट करती हैं, बल्कि ये मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसके बारे में पीआईबी के एक पेज में इंफॉर्मेशन थोड़ा सा दी गई है, तो उसको मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि इस तरीके के जो भी मतलब इंफॉर्मेशन होती है ना इस तरीके की एक्सरसाइजेज वगैरह में से क्वेश्चन आपका सीडीएस या एनडीए में पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये जो इंफॉर्मेशन दी गई है Indian air force exercise pitch black 2024, ठीक है। तो ये वैसे 11 जुलाई की इन्फॉर्मेशन है क्योंकि 12 जुलाई से ये एक्सरसाइज शुरू हुई थी। इसमें लिखा है कि इंडियन एयरफोर्स का जो कॉन्टिंजेंट है वो लैंड किया है रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के बेस पर, ठीक है, जो कि कहाँ पर है, ऑस्ट्रेलिया के डार्विन में। और क्यों गया है वहाँ पर, एक्सरसाइज Pitch Black 2024 में पार्टिसिपेट करने के लिए, ठीक है। एक्सरसाइज जो है वो शेड्यूल्ड है 12 जुलाई से लेकर 2 अगस्त के बीच में, यानी कि एक्सरसाइज अब कंप्लीट हो चुकी है। और ये ध्यान रखिएगा कि ये एक्सरसाइज जो है that is a biennial exercise, यानी कि हर दो साल में एक बार होने वाली एक्सरसाइज है। मल्टीनेशनल है, ये भी मैंने आपको बताया मल्टीनेशनल है। मल्टीनेशनल का मतलब कई सारे देश इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और इस एक्सरसाइज को होस्ट किया जाता है by R A A F, that is Royal Australian Air Force, वो इसको होस्ट करती है, ठीक है। अब इसमें जो ये नाम है that is Pitch Black, ये नाम इस एक्सरसाइज का कहाँ से पड़ा है, तो the name Pitch Black was derived from the emphasis on night time flying over large unpopulated areas. तो ये नाम बेसिकली इस हिसाब से पड़ा है कि इसमें जोर दिया जाता था नाइट टाइम फ्लाइंग के ऊपर, यानी कि रात के समय में जो अनपॉपुलेटेड एरियाज हैं, यानी कि ऐसे एरियाज जहाँ पर आबादी नहीं है, उसके ऊपर ये नाइट में फ्लाई किया करते थे, तो वहाँ से ये नाम आया है that is Pitch Black, ठीक है। और इस साल का जो एडिशन है, यानी कि 2024 का जो एडिशन या संस्करण है, ये माना जा रहा है कि एक्सरसाइज Pitch Black का जो 43 वर्षों का इतिहास रहा है उसमें ये सबसे बड़ा रहेगा, क्योंकि इसमें 20 से ज़्यादा देश जो हैं वो इस बार पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है। 20 देश जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और 140 एयरक्राफ्ट और 4400 मिलिट्री पर्सनल जो है वेरियस एयरफोर्स के इसमें शामिल होने वाले हैं, ठीक है। मतलब अब तो खैर एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है, बट आप ये ज़रूर ध्यान रखना exercise pitch black air force की एक्सरसाइज है, बाइनियल होती है, मल्टीनेशनल है, ठीक है। बाइनियल मतलब हर दो साल में एक बार, और मल्टीनेशनल का मतलब है कि कई सारे देश इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और इसको होस्ट किया जाता है Australian royal Australian air force के द्वारा, ठीक है। I hope clear हो गई बात। तो ये पॉइंट्स आप लोग नोट डाउन कीजिएगा, है ना। इसको मैं नोट्स में तो दे ही दूंगा, आप जो लोग नोट्स नहीं खरीदते हैं तो फिर उन लोगों को सेपरेटली ये चीज़ें नोट डाउन करनी पड़ेंगी। ठीक हो गया। चलिए वापस से न्यूज़पेपर पर चलेंगे और आगे के आर्टिकल्स की अगर हम लोग बात करें तो सीधे हम लोग जो है वो एक्सप्लेन्ड वाले पेज पर आ जाएंगे और वहाँ पर हमें दो आर्टिकल्स देखने हैं, उन्हीं का जिक्र कर लेंगे क्योंकि बीच में तो ऐसा और कुछ खास है नहीं यहाँ पर। वैसे आज जो है वो 5 अगस्त 2024 है और 5 अगस्त 2019 से आज 5 साल हो चुके हैं। 5 अगस्त 2019 को क्या हुआ था? जम्मू कश्मीर में धारा 370 जो है वो हटाई गई थी, ठीक है। बट उसको लेकर भी कोई ऐसे बहुत खास आर्टिकल नहीं है जो मैं मुझे लग रहा था कि कोई अच्छा आर्टिकल आएगा। हालांकि एडिटोरियल पेज पर एक दो आर्टिकल्स हैं बट वो मतलब ऐसे मुझे नहीं लगे जिसमें से पढ़ के हम कुछ एग्ज़ाम वगैरह में लिख पाएँ, ठीक है। चलो तो यहाँ पर हम लोग दो आर्टिकल की बात करेंगे। पहला आर्टिकल कह रहा है in Supreme Court verdict how CJI underline the concept of substantive equality. अभी आपको पता है कि जो ये सब क्लासिफिकेशन ऑफ एससी और एसटीज को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट में फैसला आया है दो तीन दिन पहले, उसमें किस तरीके से सीजीआई यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने जो Substantive Equality का कंसेप्ट है उसको अंडरलाइन किया है, उसको रेखांकित किया है या उसके ऊपर एक तरीके से आप कह सकते हैं जोर दिया है, एम्फोसिस किया है। उसकी अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसको बड़े ध्यान से देखिएगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, सुप्रीम कोर्ट का जो लैंडमार्क वर्डिक्ट आया है on the sub classification, I think इतने में ये दिख जाएगा आपको, है ना। सुप्रीम कोर्ट का जो लैंडमार्क वर्डिक्ट आया है on the sub classification of schedule caste and schedule tribe quota marked a milestone for equality jurisprudence, ठीक है। इक्वालिटी जूरिस्प्रूडेंस या इक्वालिटी का जो हमारा ज्यूरिसडिक्शन है उसके लिए ये एक माइलस्टोन है। In his opinion written for himself and Justice Manoj Mishra as part of the 6-1 majority verdict, Chief Justice ने जो अपना मतलब अपनी ओपिनियन जो लिखी है अपने और जस्टिस मनोज मिश्रा के बिहाफ पर, उसमें इन्होंने अंडरलाइन किया है the concept of substantive equality. Substantive equality एक ऐसा सिद्धांत है that a law must account for the different backgrounds and historical injustices faced by persons और ग्रुप्स, ठीक है। Substantive Equality का मतलब क्या है? एक ऐसा सिद्धांत मतलब जिसमें ये हो कि जो लॉ है, है ना, वो किसी भी व्यक्ति या किसी भी ग्रुप के द्वारा उसने जो उसका जो अलग बैकग्राउंड रहा है, ठीक है, जो उसका डिफरेंट बैकग्राउंड रहा है और उसने जो ऐतिहासिक तौर पर जो इनजस्टिसेस फेस किए हैं, ठीक है, उसके साथ जो अन्याय हुआ है लंबे समय तक, उनके ऊपर क्या किया जाए, उनको जो है मतलब कोई भी जो लॉ है या जो कानून है वो इन चीज़ों को अकाउंट में ले या इन चीज़ों को ध्यान में रखे, ठीक है। तो that is basically substantive equality.
अब इसके बाद यहाँ पर ये लिखा गया है कि the constitution today advances a more substantive reading of the equality provision, expanding the sphere and scope of reservation to ensure that the benefits trickle down to those who need it the most. The CJI wrote, that is the state of Punjab versus Davinder Singh 2024 में यहाँ पर यह लिखा गया है कि आज के समय में जो संविधान है, ठीक है, हमारा जो संविधान है वो आज के समय में advances a more substantive reading of the equality provision, जो इक्वालिटी या समानता का जो प्रावधान है उसकी ज़्यादा सब्सटेंटिव रीडिंग को मतलब की बात करता है, expanding the sphere and scope of reservation, ठीक है, रिजर्वेशन या आरक्षण का जो स्कोप है, जो दायरा है, उसका जो स्फेयर है उसको एक्सपेंड करने की बात करता है, ताकि ये इंश्योर किया जा सके, ये सुनिश्चित किया जा सके कि जो बेनिफिट्स हैं रिजर्वेशन के या आप कहिए कि आरक्षण के जो फ़ायदे हैं वो उन लोगों तक पहुँचे जिनको इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है, इसीलिए बेसिकली ये sphere and scope of reservation को एक्सपेंड करने की बात करता है। The concept of substantive equality is key to understanding how the court interpreted the law on reservations. तो ये Substantive Equality का जो कंसेप्ट है ये बहुत महत्वपूर्ण है ये समझने के लिए कि किस तरीके से जो रिजर्वेशंस या आरक्षण को लेकर जो कानून है कोर्ट ने उनको कैसे इंटरप्रेट किया है। तो यहाँ पर कुछ पुराने केसेस का भी जिक्र है तो वो अभी हम देखेंगे। देखो, Supreme Court on reservations. In a string of rulings given over the last 7 years, CJI Chandrachud has referred to substantive equality to stress that reservation is a facet of merit and not an exception to the merit rule. तो यहाँ पर पिछले 7 सालों में जो रूलिंग्स दी गई हैं, ठीक है, मतलब जो अलग-अलग केसेस आए हैं उनको लेकर सीजीआई चंद्रचूड़ ने यह रेफर किया है कि substantive equality to stress the reservation is the facet of merit and not an exception to the merit rule. यानी कि जो आरक्षण या रिजर्वेशन दिया जाता है वो मेरिट का ही एक एस्पेक्ट है, ठीक है, यानी कि मेरिट रूल के या मेरिट का जो नियम होता है उसका वो एक्सेप्शन नहीं है। It is facet of merit. Facet का मतलब होता है किसी भी चीज़ का कोई एस्पेक्ट, ठीक है, कोई फीचर। तो यहाँ पर यह कहा गया है कि जो रिजर्वेशन है that is the facet of merit and not an exception to the merit rule. Merit rule का एक्सेप्शन जो है वो रिजर्वेशन नहीं है। In the sub classification judgment जो 1 तारीख को डिलीवर किया गया उसमें सीजीआई ने ट्रेस किया है the history of the ways in which the top court has interpreted affirmative action. ठीक है, उसमें ये ट्रेस किया गया है कि किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने अफर्मेटिव एक्शन को इंटरप्रेट किया। अफर्मेटिव एक्शन का मतलब मैंने आपको बताया था कि जो लोग जिनको मतलब चीज़ों का अभाव है, ठीक है, उनके लिए कुछ ऐसे एक्शंस लेना सो that कि उनका भी अपलिफ्टमेंट हो सके, that is known as affirmative actions. मतलब एक तरीके से आप वही कह सकते हैं कि उन लोगों को जिनको चीज़ों का अभाव है उनके लिए क्या करना, मतलब उनके लिए अगर आप रिजर्वेशंस वगैरह का की व्यवस्था करेंगे तो उनका भी अपलिफ्टमेंट होगा, वो भी ऊपर बढ़ सकते हैं, है ना। तो that is known as affirmative action. अब देखो यहाँ पर अलग-अलग पॉइंट्स में डिस्कस किया गया है as limiting equality. Supreme Court initially took a formal and limiting approach in which it viewed reservations as an exception to the principle of equal opportunity. तो सुप्रीम कोर्ट ने शुरू में, है ना, स्टार्टिंग में सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि एक फॉर्मल और लिमिटिंग अप्रोच ली और उस समय रिजर्वेशंस को देखा जाता था as an exception to the principle of equal opportunity, कि जो इक्वल अपॉर्चुनिटी या जो समान अवसर का जो सिद्धांत है उसका एक्सेप्शन, ठीक है, उसके एक्सेप्शन के रूप में देखा जाता था रिजर्वेशंस को। अब ये चीज़ हमें जो है वो मद्रास वर्सेस चंपकम दोराई राजन का 1951, 1951 का जो केस है वहां पर ये चीज़ देखने को मिलती है। वहां पर ये कहा गया था that reservation of seats in educational institutions was unconstitutional. ठीक है, कि अगर जो शैक्षणिक संस्थाएं हैं, जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, वहां पर अगर सीटों का आरक्षण किया जाता है तो ये क्या है, ये असंवैधानिक है, ऐसा कहा गया था। There was no express provision that allowed this, like Article 16 clause 4 of the Constitution did for public employment. ठीक है, उस समय ऐसा भी कोई मतलब सुप्री ये कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐसा प्रोविजन या कोई ऐसा प्रावधान भी नहीं था जो इस चीज़ की बात करता हो कि अगर किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में सीट्स को रिजर्व करने का कोई ऐसा प्रोविजन उस समय था नहीं। ठीक है, जैसे कि आर्टिकल 16 क्लॉज 4 में तो ये है कि पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में रिजर्वेशन दिया जा सकता है। ठीक है, अब उसके बाद एक और केस होता है 1951 का ये एक केस है, that is B Venkataraman versus state of Madras. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि that only Harijans and backward Hindus can be considered as backward classes for reservation in public jobs. इसमें यह कहा गया कि सिर्फ जो हरिजन्स हैं और जो बैकवर्ड हिंदूज हैं उन्हीं को बैकवर्ड क्लासेस माना जाएगा पब्लिक जॉब्स में रिजर्वेशन के लिए, आरक्षण के लिए। ठीक है, अब इसके बाद जो है फिर पार्लियामेंट ने पहला अमेंडमेंट किया। कॉन्स्टिट्यूशन में जो पहला अमेंडमेंट हुआ है वो इसी के बाद हुआ, जून में उसी साल, दैट इज 1951 में, और उसमें जो है वो आर्टिकल 15 क्लॉज 4 को ऐड किया गया। ठीक है, आर्टिकल 15 क्लॉज 4 को ऐड किया गया जो कि असेंशियली एन एक्सेप्शन है टू आर्टिकल 29। ये प्रोहिबिट करता है discrimination against any citizen on grounds of religion, race, caste, language और any of them with respect to admission into the educational institutions. ठीक है, बेसिकली आर्टिकल 29 यही कहता है कि किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में आप इन चीज़ों के आधार पर रिजर्वेशन क्या कर सकते हैं, मतलब डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं या रिजर्वेशन डिनाई नहीं कर सकते हैं, है ना। तो आर्टिकल 15 क्लॉज 4 जो है वो पहले कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से 1954 में ऐड हुआ। अब इसके बाद इसी चीज़ की और आगे जो है वो बात होती है Indira Sawhney versus Union of India के केस में। 1992 का केस था जिसको मंडल जजमेंट भी कहा जाता है, जिसमें कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया कि आर्टिकल 15 क्लॉज 4 और 16 क्लॉज 4 जो है वो स्पेशल प्रोविजंस हैं, है ना, या फिर अदर वर्ड्स में अगर कहें तो they are an exception to the principle of equality, ठीक है, they are an exception to the principle of equality, यानी कि जो समानता का सिद्धांत है ये उसका एक्सेप्शन है। और हालाँकि वहाँ पर यह कहा गया कि 50% while prescribing a cap of 50% on the total seats to be reserved, कि जितनी सीटें भी आरक्षित होंगी वो कुल सीटों का 50% ही हो सकती है, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर हुई। अब इसके बाद अगला आता है as a facet of equality, यानी कि अब ये इक्वालिटी के एस्पेक्ट के रूप में अगर हम रिजर्वेशन की बात करें तो 1958 में स्टेट ऑफ मैसूर ने रिजर्व किए 75% seats in educational institutions for all communities except the Brahmin community, ठीक है, 75% सीटें जो है वो आरक्षित कर दी सभी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में सभी कम्युनिटीज़ के लिए एक्सेप्ट द ब्राह्मण कम्युनिटी। इसको जो है वो चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में in M R Balaji versus state of Mysore 1962, जहाँ पर कोर्ट ने पहली बार जो है वो 50% सीलिंग की बात की, ठीक है, कि 50% सीलिंग जो है वो रहेगी। ये बात पहली बार इस केस में आई थी, ये ध्यान रखिएगा, that is M R Balaji versus state of Mysore. अब इस लिमिट को जो है वो हालाँकि मतलब कंटेस्ट किया गया, बार बार इस लिमिट को लेकर चैलेंज हुए हैं, लेकिन ये लिमिट जो है वो अभी भी बनी हुई है। और इसमें एक एक्सेप्शन यही है कि जो 10% का ई डब्ल्यू एस कोटा ऐड किया गया 2019 में, सिर्फ वही एक एक्सेप्शन है, अदरवाइज ये लिमिट जो है वो अभी भी बनी हुई है। इसके बाद एक और डिसीजन था in state of Kerala versus N M Thomas, 1975 का केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो है it made an expansive and substantive reading of the equality code, ठीक है, इक्वालिटी का जो कोड है उसकी मतलब इक्वालिटी का जो प्रोविजन एक तरीके से आप कह सकते हैं उसकी एक्सपेंसिव मतलब काफ़ी विस्तृत रूप से काफ़ी डिटेल में और सब्सटेंटिव रीडिंग की है। ये बात सीजेआई चंद्रचूड़ ने कही। The court upheld a Kerala law in which the qualifying criteria for government jobs were relaxed for SC and ST candidates. इसमें बेसिकली क्या किया गया था, केरला में एक ऐसा कानून था जिसके तहत सरकारी नौकरियों में जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया था एससी और एसटी के लिए उसमें छूट दी गई थी। तो इस लॉ को जो है वो कोर्ट ने ठीक माना, अपहेल्ड किया और ये भी कहा कि that the law was not an exception to the principle of equality of opportunity, कि प्रिंसिपल जो है ऑफ इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी यानी कि अवसर की समानता का जो सिद्धांत है ये उसका एक्सेप्शन नहीं है, ये कानून जो है उसका एक्सेप्शन नहीं है। इसके बाद बात आती है एज लिमिटिंग एफिशिएंसी। अब देखो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 335 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो ये कहता है कि for reservation of S Cs and S Ts in services and post states that the reservation must be taken consistently with the maintenance of efficiency of administration. मतलब इसमें यह कहा गया है कि अगर आप रिजर्वेशन दे रहे हैं तो आपको ये चीज़ का फिर भी ध्यान रखना है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन में एफिशिएंसी है वो मेंटेन रहे, ठीक है। अब in the discourse on reservation in the Supreme Court that put emphasis on maintaining efficiency of services, reservation was effectively seen as being detrimental to efficiency, while merit that is unreserved post was equated with efficiency. ठीक है, तो मतलब सुप्रीम कोर्ट में रिजर्वेशन को लेकर जितने भी डिस्कोर्स हुए हैं या चर्चाएँ हुई हैं उसमें इस बात को लेकर जोर दिया गया है ना, जिसमें basically maintaining efficiency of services की बात होती है, उसमें यह कहा गया कि अगर रिजर्वेशन जो है, ठीक है, अगर आप रिजर्वेशन दे रहे हैं तो वो एफिशिएंसी के लिए बड़ा घातक है। मतलब रिजर्वेशन अगर आप दे रहे हैं तो एक तरीके से कहा जाए कि एफिशिएंसी जो है वो मेंटेन नहीं होगी। और दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि अगर आप मेरिट के आधार पर जो है वो अपॉइंटमेंट्स करते हैं तो फिर वहाँ पर एफिशिएंसी रहेगी। अब ये जो है ये व्यू कई सारे रूलिंग्स में ये भी देखा गया in which the Supreme Court shot down reservations in promotions. ठीक है, रिजर्वेशन इन प्रमोशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने खारिज किया। 1992 का इंदिरा साहनी जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि रिजर्वेशन इन प्रमोशंस वो डाइल्यूट एफिशिएंसी इन एडमिनिस्ट्रेशन। वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा कि अगर रिजर्वेशन दिया जाता है प्रमोशन में, मतलब एक तो अपॉइंटमेंट हो गया, अपॉइंटमेंट में तो चलो ठीक है, लेकिन अगर प्रमोशन में भी, अगर पदोन्नति में भी अगर रिजर्वेशन दिया जाता है या आरक्षण दिया जाता है तो फिर ये एडमिनिस्ट्रेशन में एफिशिएंसी को डाइल्यूट कर देगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने 1992 के केस में भी कहा था। ठीक है, ये जो इंदिरा साहनी वाला केस था, और इसीलिए वहाँ पर प्रमोशन में, ठीक है, जो 27% रिजर्वेशन दिया गया था वो अपॉइंटमेंट्स के लिए था, प्रमोशन में उसको लागू नहीं रखा था। ठीक है, अब 1995 में एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो किया गया to allow reservation in promotions and undo the catch up rule that was upheld in a string of rulings. ठीक है, अब यहाँ पर देखो 1995 में क्या हुआ कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया गया ताकि प्रमोशन में रिजर्वेशन को अलाउ किया जा सके और जो ये कैचअप रूल है, ठीक है, अब ये कैचअप रूल क्या होता है ये आगे दिया गया है। कैचअप रूल जो है इसको अंडू किया जा सके, जिसको स्ट्रिंग ऑफ रूलिंग्स यानी कि कई सारे रूलिंग्स में सही माना गया था। The court had held that the practice of a constitutional constitutionally valid practice, the court held the court had held that the practice was a constitutionally valid practice to maintain efficiency. और कोर्ट ने ये कहा कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड प्रैक्टिस है एफिशिएंसी को मेंटेन करने के लिए। अब देखो ये जो कैचअप रूल है इसके अंतर्गत क्या होता है कि अगर कोई रिजर्व्ड कैटेगरी का पर्सन है, रिजर्व्ड कैटेगरी मतलब जिसके पास आरक्षण है, was promoted earlier over his superior in the general category due to reservation. ठीक है, उसका मान लो कोई सुपीरियर पर्सन है, उससे कोई सुपीरियर पर्सन है लेकिन वो जनरल कैटेगरी का है, और वहीं दूसरी तरफ कोई रिजर्व कैटेगरी का पर्सन है। अब रिजर्व कैटेगरी के पर्सन के पास रिजर्वेशन है तो उसको प्रमोशन जल्दी मिल जाएगा। वैसे अगर आप अगर आप जन मतलब नॉर्मली बात करें, ठीक है, अगर आप प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं रखते हैं तो फिर क्या होगा कि जो भी व्यक्ति है वो जॉब में उसको रिजर्वेशन मिला, मतलब अपॉइंटमेंट में, उसके बाद सब उसके बाद तो सब जो है फिर अपनी अपनी जो सीनियरिटी होगी या जो सुपीरियरिटी होगी उसके हिसाब से प्रमोशन उनका मिलेगा। ठीक है, तो उसमें जो सुपीरियर है उसका पहले प्रमोशन होगा, वो भले ही किसी भी कैटेगरी का हो। लेकिन अगर उसके पास रिजर्वेशन है, अगर ये रिजर्वेशन इन प्रमोशन अगर लागू होता है तो उसमें क्या होगा कि जिस व्यक्ति के पास रिजर्वेशन है वो अपने सुपीरियर जो जनरल कैटेगरी का है उसके पास तो रिजर्वेशन नहीं है, तो वो जो व्यक्ति लोअर पोजीशन पर है उसको प्रमोशन जल्दी मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके पास रिजर्वेशन है। ठीक है, अब general category person was allowed to regain seniority over और catch up with the reserved category person. तो उसमें क्या होता था कि जो जनरल कैटेगरी पर्सन है जिसको मतलब रिजर्वेशन, ये रिजर्वेशन नहीं होने की वजह से प्रमोशन नहीं मिल पाया, was allowed was also allowed to regain seniority. ठीक है, अब उसको फिर से जो है अपनी सीनियरिटी उसके ऊपर बनानी है उस व्यक्ति के ऊपर, क्योंकि वो उससे पहले सीनियर तो था, लेकिन वो प्रमोशन पाने की वजह से, क्योंकि उस व्यक्ति के पास जिसके पास रिजर्वेशन था वो रिजर्वेशन के दम पर प्रमोशन पा लिया, तो दूसरा व्यक्ति जो है वो नीचे रह गया जनरल कैटेगरी वाला। अब जनरल कैटेगरी को फिर से क्या करना है, उस व्यक्ति को कैच करना है, है ना, तो इसी को कहा जाता था कैच अप रूल। ठीक है, अब कॉन्स्टिट्यूशन का जो सेवेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट था 1995, उसमें एक आर्टिकल इंसर्ट किया गया, दैट इज आर्टिकल 16(4A। ठीक है, 16 आर्टिकल क्लॉज 4A। इसमें कहा गया कंसीक्वेंशियल सीनियोरिटी, इसमें कंसीक्वेंशियल सीनियोरिटी का एक कंसेप्ट ऐड किया गया और इसमें यह कहा गया कि that a seniority attained by a reserved category candidate over his peer in the general category by being promoted earlier would be retained for the next promotion. ठीक है, तो इसमें यह कहा गया कि जो रिजर्व्ड कैटेगरी के कैंडिडेट ने अपने पीयर के ऊपर, मतलब उसका जो साथी है जनरल कैटेगरी में, उसके कंपैरिजन में उसने सीनियोरिटी अटेन कर ली है क्योंकि उसको जल्दी प्रमोशन मिल गया है, ये रिटेन रहेगी अगले प्रमोशन के लिए। ठीक है, अब कंसीक्वेंशियल सीनियोरिटी का जो ये लॉ है ये अपहेल्ड किया गया 2006 में इस आधार पर कि the efficiency of administration was only relaxed not obliterated by the rule, कि इस रूल की वजह से जो एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी है वो सिर्फ उसमें कुछ छूट दी गई है, कुछ रिलैक्सेशन दिया गया है, बल्कि पूरी तरीके से वो ऑब्लिटरेट या कवर्ड या कंसील या खत्म नहीं होती है। The understanding of the courts at the end of this phase was that the scope of reservation must be expanded to ensure substantial equality in spite of its dilution of efficiency. ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने अपने सीजेआई ने अपने रूलिंग में ये कहा कि इस फेज के एंड तक, यहाँ तक मतलब कोर्ट्स की ये अंडरस्टैंडिंग या ये समझ बन चुकी थी कि that the scope of reservation must be expanded to ensure substantive equality in spite of its dilution of efficiency, कि अगर एफिशिएंसी डाइल्यूट होती भी है तब भी Substantive Equality का जो आ, क्या है, Substantive Equality का जो स्कोप है, या आप कह सकते हैं कि रिजर्वेशन का जो स्कोप है उसको बढ़ाया जाए ताकि Substantive Equality को इंश्योर किया जा सके, अगर डाइल्यूशन ऑफ एफिशिएंसी हो रहा है तब भी। ठीक है, तो यहाँ तक बेसिकली कोर्ट्स को ये बात समझ में आई। अब इसके बाद आगे क्या हुआ देखो, no quota and merit binary, drawing from observations and dissenting opinions in other rulings, CJI Chandrachud in his rulings has has reframed the quota versus efficiency question. ठीक है, मतलब कई सारे जो बाकी केसेस हुए हैं उनमें जो ऑब्जर्वेशंस हुए हैं या उनमें जो डिसेंटिंग जजेस ने अपने ओपिनियंस दिए हैं, उनके आधार पर सीजेआई चंद्रचूड़ ने ये कोटा वर्सेस एफिशिएंसी, ठीक है, या रिजर्वेशन वर्सेस एफिशिएंसी का जो सवाल है उसको एक बार फिर से रिफ्रेम किया। In essence it sees reservation as reflecting the mandate of Substantive Equality enshrined in the constitution and not as a concessionary exception to the equality rule. ठीक है, तो इसमें बेसिकली क्या कहा गया कि रिजर्वेशन जो है रिजर्वेशन को ऐसे देखा जाए as reflecting the mandate of substantive equality, कि हमारे संविधान में जो Substantive Equality का प्रोविजन है, ठीक है, ये रिजर्वेशन उसके लिए है, उस प्रोविजन को फुलफिल करने के लिए है, and not as a concessionary exception to the equality rule, और इसको इक्वालिटी रूल के एक्सेप्शन के रूप में ना देखा जाए, ठीक है। Addressing the criticism that the dilution of the evaluating standards और the qualifying marks for SC and ST leads to inefficiency, ठीक है, मतलब इस क्रिटिसिज्म को एड्रेस करते हुए कि अगर आप इवेल्युएशन स्टैंडर्ड्स को कम करते हैं या फिर एस सी एस टी के लिए अगर क्वालिफाइंग मार्क्स को कम करते हैं तो इससे इनएफिशिएंसी बढ़ती है, ठीक है, इससे इनएफिशिएंसी होती है। इस क्रिटिसिज्म को एड्रेस करते हुए सीजेआई ने ये आर्ग्यू किया कि that securing higher marks in an examination does not contribute to higher efficiency, कि अगर किसी के एग्जाम में ज़्यादा नंबर आते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो पर्सन ज़्यादा एफिशिएंट होगा या इससे एफिशिएंसी बढ़ेगी। And securing a minimum marks and not the highest marks in the examination is sufficient to maintain efficiency of administration. अगर एक मिनिमम मार्क्स भी कोई लेके आ रहा है, भले ही वो हाईएस्ट मार्क्स नहीं है, तो वो भी एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को मेंटेन करने के लिए सफिशिएंट है, ऐसा यहाँ पर सीजेआई ने कहा है। The CJI's majority opinion states that the stereotype that reservation leads to inefficiency in fact makes promotion inaccessible to SC and ST candidates, the reason why the state introduced reservation in promotions. कि ये जो एक हमारी मतलब आप कह सकते हैं जो ओल्ड थॉट है, ठीक है, या आप कह सकते हैं जो हमारी रूढ़िवादी सोच है, स्टीरियोटाइप है कि रिजर्वेशन जो है वो इनएफिशिएंसी, उससे इनएफिशिएंसी आती है, ठीक है, अगर रिजर्वेशन होता है तो उससे इनएफिशिएंसी आती है। In fact makes promotion inaccessible to SC and ST candidate, इसी की वजह से एससी और एसटी कैंडिडेट्स को प्रमोशन नहीं मिल पाता है, और यही कारण है कि स्टेट्स ने जो है वो इसीलिए प्रमोशंस में रिजर्वेशंस को इंट्रोड्यूस किया है, ठीक है। तो आई होप ये पूरी की पूरी बात आप समझ गए। जो जो मैंने आपको यहाँ पर आर्टिकल्स का जिक्र किया, आर्टिकल 15 क्लॉज 4, 16 क्लॉज 4, 16 4A, आर्टिकल 335 एडमिनिस्ट्रेशन में एफिशिएंसी की बात, या एडमिनिस्ट्रेशन में एफिशिएंसी को लेकर जो आर्टिकल 335 है ना, इसको लेकर आई थिंक, मतलब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, आई थिंक 2023 में लास्ट ईयर या फिर उसके लास्ट ईयर या 2023 में, एग्जैक्टली 2023 में प्रीलिम्स में क्वेश्चन यूपीएससी पूछ चुका है, ठीक है, एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर।
ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आर्टिकल्स के बेस पर भी आ जाते हैं और बाकी जो पूरा का पूरा इशू है वो तो मैंने आपको समझा ही दिया Substantive Equality को लेकर। आई होप आप इस बात को समझ गए होंगे। ठीक है, चलिए इसके बाद एक आर्टिकल हम लोग यहाँ पर और देखेंगे, that is going after the weeds. अब ये आर्टिकल यहाँ पर क्या कह रहा है, देखो ये आर्टिकल यहाँ पर कह रहा है कि cultivating rice using less water and not burning the left over straw after harvesting and wheat without ploughing and land preparation has been the holy grail for agricultural scientists and policy makers concerned over the ecological footprint of the two cereal grain crops. ठीक, कि एक तो राइस को यानी कि चावल को उगाना कम पानी के साथ, और दूसरा उसकी कटाई होने के बाद जो उसका लेफ्ट ओवर स्ट्रॉ बच जाता है, जिसको हम लोग, अ, क्या कहते हैं, पराली, है ना, पराली कहते हैं, स्टबल कहते हैं, तो उसको जलाना ना पड़े और कम पानी में चावल उग जाए। एक तो चावल को लेकर ये बात हो गई, और वीट को अगर हम बात करें यानी कि धान को लेकर बात करें तो बिना ज़मीन को प्लॉ किए हुए, ठीक है, बिना ज़मीन को प्रिपेयर किए हुए, यानी कि जिसको आप जीरो टिलेज फार्मिंग कहते हैं, उससे अगर वीट उग जाए, ठीक है, अगर गेहूँ उग जाए, तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट के लिए एक होली ग्रेल रही है। होली ग्रेल का मतलब है कि जिस चीज़ को आप अचीव तो करना चाहते हैं but it is very difficult to achieve, उस चीज़ को अचीव करना या हासिल करना बड़ा मुश्किल है। ठीक है, तो उस तरीके की चीज़ें ये साइंटिस्ट ले रही हैं, और ऐसे पॉलिसी मेकर्स के लिए जो इन दोनों सीरियल ग्रेन क्रॉप्स के इकोलॉजिकल फुटप्रिंट को लेकर काफ़ी चिंतित हैं। हालाँकि कई सारे ब्रेक थ्रूज जो हैं वो हुए हैं, है ना, वेराइटीज़ की ब्रीडिंग हुई है, हाइब्रिड्स की ब्रीडिंग हुई है, both in the public and private sector that can tolerate the application of herbicide that is imazethapyr to control weeds and grasses that affect the growth of crop plants by competing for nutrients, water and sunlight. ठीक है, अब देखो यहाँ पर हुआ क्या है कि कई सारी ऐसी वेराइटीज़ या जो हाइब्रिड्स हैं वो ब्रीड हुई हैं प्राइवेट, पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में, जो क्या कर सकती हैं, ठीक है, जो एक हर्बिसाइड है दैट इज इमेजथेपियर, उसको टॉलरेट कर सकती हैं, ठीक है, to control weeds and grasses. Weeds और ग्रासेस को कन-, मतलब हर्बिसाइड है तो ये वीड्स और ग्रासेस को मारेगा, ठीक है, तो उसको ये क्रॉप्स जो हैं, जो हाइब्रिड क्रॉप्स हैं या जो वैरायटी क्रॉप्स हैं, वो इनको टॉलरेट कर सकती हैं, क्योंकि वीड्स और ग्रासेस बेसिकली क्या करते हैं कि किसी भी क्रॉप प्लांट को की ग्रोथ को इफेक्ट करते हैं, क्योंकि जो न्यूट्रिएंट्स, वाटर और सनलाइट है वो तो लिमिटेड है, ठीक है। अब जो चीज़ क्रॉप के क्रॉप के प्लांट्स को मिलनी चाहिए उसके लिए वीड्स और ग्रासेस भी कम्पीट करने लगी हैं, है ना। तो उससे होगा क्या कि फिर क्रॉप प्लांट की जो ग्रोथ है वो कम हो जाएगी। तो इसीलिए वीड्स और ग्रासेस को एक तरीके से कंट्रोल करने के लिए ये जो हर्बिसाइड है दैट इज इमेजथेपियर, अभी आगे जाके हम देखेंगे कि इमेजथेपियर जो है इसका इस्तेमाल करने से, जो मतलब नॉर्मल क्रॉप्स में अगर इसका इस्तेमाल किया जाए तो इससे प्लांट भी ख़राब हो जाता है, ठीक है, मतलब जो क्रॉप है वो भी ख़राब हो जाती है। तो इसीलिए ये जो नए प्रजाति के यहाँ पर हाइब्रिड्स पैदा हुए हैं वो इसको टॉलरेट कर सकते हैं। मतलब उसकी वजह से क्या होता है कि सिर्फ वीड्स जो हैं, है ना, वो तो कंट्रोल हो जाते हैं, यानी कि वीड्स की ग्रोथ जो है वो ख़त्म हो जाती है, लेकिन प्लांट के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब देखो अभी जो करंट खरीफ सीजन है इसमें दो बासमती की वेराइटीज़ हैं, that is Pusa Basmati 1979 and Pusa Basmati 1985, और दो नॉन बासमती राइस हाइब्रिड्स हैं, दैट इज सवा 134 एंड सवा 127। इनको डेवलप किया गया है आईएआरआई, मतलब पूसा वाले जो हैं ये बासमती के कैटेगरीज ये डेवलप किए गए हैं IARI, that is Indian Agricultural Research Institute के द्वारा। और ये जो सवा 134 और सवा 127 है that is non basmati rice की हाइब्रिड्स, इनको डेवलप किया गया है सवाना सीड्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा, इनको कॉमर्शियली प्लांट किया गया है। अब ये जो वैरायटीज़ हैं इनमें एक म्यूटेटेड एसिटोलैक्टेट सिंथेज होता है, ठीक है, एक ऐसा जीन होता है that is ALS gene that enable farmers to spray imazethapyr to control weeds, ठीक है। अब इसकी वजह से क्या होता है, क्योंकि इनमें, क्योंकि ये क्या है, ये एक तरीके से हाइब्रिड्स हैं, ठीक है, हाइब्रिड्स हैं, वैरायटीज़ हैं, तो इसकी वजह से होता क्या है, इनमें एक जीन होता है, ठीक है, एक म्यूटेटेड जीन होता है दैट इज एसिटोलैक्टेट सिंथेज, जिसकी वजह से फार्मर जो हैं वो इमेजथेपियर जो हर्बिसाइड है उसको स्प्रे कर सकते हैं ताकि वीड्स को कंट्रोल किया जा सके। अब वीड्स के यहाँ पर नाम दिए गए हैं दैट इज एकिनोक्लोआ कोलोना, जिसको जंगली चावल कहा जाता है, या साइपेरस रोटुंडुस मोथा, या टीएनथेमा पोर्टुला कैस्ट्रम दैट इज पत्थर चट्टा। ये सारे के सारे क्या हैं, वीड्स हैं, ठीक है, जो आपके इस तरीके के ये जो पैडी पैडी जो क्रॉप्स हैं या फिर आप कह सकते हैं राइस क्रॉप्स हैं उनमें लगती हैं। अब आने वाले समय में जो राबी सीजन होगा, विंटर, स्प्रिंग से विंटर के सीजन में, इसमें जो महिको प्राइवेट लिमिटेड है, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये दो वीट की वैरायटीज लॉन्च करेगा, one is Goal and one is Mukut. ठीक है, इन दोनों में भी they are amenable to application of image thapir in order to control, मतलब इनमें भी हो सकता है कि ये ऐसी क्वालिटीज़ होंगी या ऐसी वैरायटीज़ होंगी जिनमें इमेज थेपियर को अप्लाई किया जा सकता है। और इनमें कौन-कौन सी वीड्स को कंट्रोल करने के लिए, that is Phalaris minor, that is gulli danda, Chenopodium album, that is bathua, and other major weed, weed varieties. ठीक है, मतलब वीड को कंट्रोल करने के लिए इनमें भी ये यूज़ किया जा सकता है। अब ये जो कंपनी है that is based in Jalna Maharashtra and Savanna Seeds, the South Asian subsidiary of the Texas headquarter Rice Tech INC, इन्होंने एक जॉइंट वेंचर बनाया है to take their image thapir tolerant full page direct seeded rice and free hit zero tillage that is Z T rice wheat technology to farmers for more climate smart and sustainable cropping. तो उन्होंने इन दोनों ने मिलके एक जॉइंट वेंचर बनाया है। ठीक है, ये जो सवाना सीड्स है जो अभी राइस के क्रॉप के ऊपर काम कर रहा है, और ये जो दूसरी कंपनी है that is Mahyco private limited. ठीक है, ये दोनों मिलके बेसिकली इन्होंने एक जॉइंट वेंचर बनाया है ताकि ये अपने जो इमेज थेपियर टॉलरेंट वेराइटीज़ हैं, ठीक है, image thapir tolerant varieties that is एक तो राइस की है that is full page direct seeded rice, और एक वीट की है that is free hit zero technology wheat. ठीक है, ये उनको बेसिकली क्या करना चाहते हैं कि इन टेक्नोलॉजीज को फार्मर तक पहुंचाना चाहते हैं ताकि ज़्यादा क्लाइमेट स्मार्ट और सस्टेनेबल क्रॉपिंग हो सके। अब how do rice and wheat farmers control weeds now, तो अभी की अगर हम बात करें जब इन इस तरीके के हर्बिसाइड्स का एप्लीकेशन नहीं होता है तो जो किसान है वो अपने चावल और गेहूं की फसल को वीड से कैसे बचाते हैं, है ना, वीड को कैसे कंट्रोल करते हैं, तो उसमें देखेंगे कि करंटली फार्मर्स क्या करते हैं कि वो अपने जो पैडी के फील्ड्स हैं, ठीक है ना, जो उनके धान के खेत हैं, उनको वो फ्लड कर देते हैं, है ना, उनको वो पूरी तरीके से पानी से भर देते हैं। और वीट के लिए वो तीन से चार बार प्लोइंग करते हैं, तीन से चार बार बेसिकली उसमें ज़मीन में हल वगैरह चलाते हैं, और वो इसीलिए किया जाता है ताकि वीड्स को कंट्रोल किया जा सके। अब देखो जो नॉर्मल राइस कल्टीवेशन है, जो नॉर्मल राइस कल्टीवेशन होता है उसमें पैडी सीड्स जो है वो पहले जो सीड्स हैं, जो बीज है, उससे यंग प्लांट्स बनाए जाते हैं कहाँ, नर्सरी में। जो नॉर्मल राइस कल्टीवेशन है, मैं डायरेक्ट सीडेड राइस की बात नहीं कर रहा हूँ अभी, जो नॉर्मल राइस कल्टीवेशन है उसमें यही होता है कि जो पैडी के सीड्स हैं यानी कि जो धान के बीज हैं उनको यंग प्लांट्स में रेस किया जाता है नर्सरी में, और उसके बाद उनको वहाँ से निकाल के रिप्लांट कर दिया जाता है मेन फील्ड में तीस दिन के बाद। ऐसा ही होता है, ठीक है। अब जो फील्ड है that is first puddled. Puddled का मतलब है उसमें पूरा पानी वगैरह भरा जाता है, और tilled in standing water to break up the clods and churn the soil to make it soft, ठीक है। उसको पूरा पानी से भरा जाता है और उसके बाद स्टैंडिंग वाटर में ही उसको टिलिंग की जाती है उसकी थोड़ी बहुत, ताकि ऊपर से जो मिट्टी थोड़ा सा टाइट हो गई हो वो सॉफ्ट हो जाए, ठीक है। और पहले दो से तीन हफ्तों के लिए ट्रांसप्लांटेशन के बाद the field has to be irrigated every one to two days to maintain the water depth of four to five centimetre, ठीक है। मतलब ट्रांसप्लांट करने के दो से तीन हफ्ते तक फील्ड को हर एक से दो दिन में इरिगेशन करना पड़ता है, उसमें मतलब पानी देना पड़ता है, सिंचाई करनी पड़ती है, ताकि चार से पाँच सेंटीमीटर की जो वाटर डेप्थ है वो बनी रहे। अब ये इसलिए ज़रूरी है ताकि वीड की जो ग्रोथ है वो प्रिवेंट हो सके, क्योंकि वाटर जो है वो एक नेचुरल हर्बिसाइड की तरह काम करता है and preventing weed seeds from germinating. Weed का सीड जो है वो जर्मिनेट नहीं हो पाता एंड जो ऑलरेडी इमर्ज सीडलिंग्स हैं उनको भी ये वो मार देता है। फार्मर जो है वो हर हफ्ते उसमें पानी देते हैं अगले 105 से 110 दिन तक, और जो टोटल ड्यूरेशन होता है क्रॉप्स का सीड से लेकर ग्रेन तक वो 155 से 160 दिन का, यानी कि लगभग पाँच महीने से थोड़ा सा ज़्यादा का होता है, ठीक है। अब इन ऑल जो traditional puddling cum transplantation route है इसमें लगभग 30 इरिगेशंस लगते हैं और हर इरिगेशन में जो है वो लगभग प्रति एकड़ दो लाख लीटर से ज़्यादा का पानी लगता है। पडलिंग अलोन में अगर हम बात करें तो that consumes water equivalent to three irrigations, और जो लेबर कॉस्ट है ट्रांसप्लांटिंग की वो प्रति एकड़ चार हज़ार से पाँच हज़ार की है। मतलब नर्सरी में आपने पहले सीड्स सीड्स में से वो छोटे प्लांट्स उगाए, फिर उनको वहाँ से आप लेके बड़े खेतों में जो है वो ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, तो उसमें भी पैसा लेबर कॉस्ट भी लगती है, ठीक है, चार से पाँच हज़ार रुपये प्रति एकड़। तो ये तो राइस की बात हो गई, पैडी की। अब अगर हम वीट की बात करें तो वीट में क्या होता है, देखो गेहूं उगाने के लिए जो फार्मर्स हैं they burn the stubble from the previously harvested paddy crop, क्योंकि अभी जैसे पैडी क्रॉप है, है ना, अभी कौन सा सीजन है, खरीफ सीजन है, तो खरीफ सीजन में जैसे अभी धान की फसल है, तो धान की फसल जब काटी जाएगी उसके बाद जो अगली रबी की फसल होगी उसमें गेहूं उगाया जाएगा। तो गेहूं उगाने के लिए क्या करते हैं कि जो हार्वेस्टेड पैडी क्रॉप है उसकी जो स्टबल है, ठीक है, उसकी जो पराली है उसको जलाया जाता है, तो उससे फिर वही प्रदूषण वगैरह होता है।
और साथ ही साथ they also plough the field initially twice using a harrow और cultivator, followed by an irrigation and either one more ploughing with a rotavator और टू विद अ हैरो और कल्टीवेटर। ठीक है, यानी कि वो उसकी प्लोइंग भी करते हैं, खेत में हल भी चलाते हैं एक तरीके से। आजकल तो खैर सारी मशीनें वगैरह हो गई हैं, ठीक है, हैरो और कल्टीवेटर का यूज़ करके उसके बाद वो एक बार उसकी इरिगेशन करते हैं, फिर एक बार उसकी और प्लोइंग की जाती है रोटावेटर को लेकर, या दो बार की जाती है हैरो और कल्टीवेटर को लेकर। अब ये सब चीज़ें जो हैं वो वीट सीड्स को सो करने से पहले, यानी कि धान सॉरी गेहूं के बीज उगाने से पहले किया जाता है। और किया क्यों जाता है? वीड के मैनेजमेंट के लिए। ठीक, अब इसके बाद आगे लिखा है कि how do the herbicide tolerant solutions work. अब ये जो हर्बिसाइड टॉलरेंट सॉल्यूशंस हैं ये कैसे काम करते हैं? जो डीएसआर और जेडटी है, दैट वीट, क्योंकि डीएसआर तो डायरेक्ट सीडेड राइस, जेडटी मतलब zero tillage wheat, basically replaces water and repeated field ploughings with the chemical herbicide that is imazethapyr to take care of weeds. ठीक है, तो बेसिकली इसमें होता वही है कि डीएसआर तो डायरेक्ट सीडेड ऑफ राइस है, इसमें बेसिकली पानी बचेगा। और दूसरी चीज़ यह है कि जेडटी जो वीट है, ठीक है, वीट में जनरली क्या हो रहा था, मैंने बताया ना कि बार बार प्लोइंग करनी पड़ रही थी, तो इसमें प्लोइंग वगैरह मल्टीपल प्लोइंग्स रुक जाती है, ठीक है, मतलब उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके बदले आप ये जो हर्बिसाइड है दैट इज इमेजथेपियर, इसका यूज़ कर सकते हैं, है ना, ताकि वो वीड्स को कंट्रोल कर ले। अब डीएसआर सीड जो है इनको डायरेक्टली आप सो कर सकते हैं, ठीक है, नर्सरीज की कोई ज़रूरत नहीं है, पडलिंग, ट्रांसप्लांटेशन, फील्ड्स को फ्लड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक लेज़र लेवलिंग ऑफ लैंड करने की ज़रूरत होती है बिफोर सोइंग, ठीक है, जिसकी कॉस्ट लगभग काफ़ी कम होती है, मतलब लैंड को एक तरीके से बराबर करना, जिसकी कॉस्ट काफ़ी कम है, बारह सौ रुपये प्रति एकड़। और ये इसलिए की जाती है ताकि सीड्स और फर्टिलाइज़र का यूनिफॉर्म प्लेसमेंट हो सके, है ना, और साथ ही साथ जो वाटर डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी प्रॉपर हो सके। Overall there is रफली thirty percent saving of water apart from labour cost of transplanting and weed management and fuel use for puddling. ठीक है, तो इन सब में तीस परसेंट की पानी की बचत होती है, है ना, ट्रांसप्लांटिंग वगैरह करनी नहीं है तो ट्रांसप्लांटिंग और वीड मैनेजमेंट के लिए लेबर कॉस्ट नहीं लगेगी, है ना। एक तो ट्रांसप्लांटेशन में लेबर कॉस्ट लगती है कि नर्सरी में उगाया, फिर वहाँ से वो प्लांट्स लेके पानी में डालने आए, जो पानी के मतलब फील्ड्स वगैरह हैं उनमें, और वीड मैनेजमेंट भी नहीं करना है, मतलब अगर उसमें कोई खरपतवार हो रही है, वीड्स हो रहे हैं, तो उसको भी हाथ से उखाड़ना नहीं है, तो वो काम भी बच गया, उसमें भी लेबर कॉस्ट बचेगी। और पडलिंग वगैरह करने के लिए जो फ्यूल का इस्तेमाल होता है वो भी यहाँ पर बच जाएगा। अब यहाँ पर महिको जो कंपनी है इसने ये क्लेम किया है कि free hit Z T technology makes it possible to sow wheat directly without burning the paddy stubble और इवन प्रिपेयरिंग द लैंड। यानी कि वही जेड टी का मतलब ही मैंने आपको बताया जीरो टिलेज। इन्होंने ये क्लेम किया है कि वीट को डायरेक्टली सो किया जा सकता है, जो गेहूं के बीज हैं उसको डायरेक्टली आप उगा सकते, मतलब बो सकते हैं, उसमें आपको स्टेबल स्टबल बर्निंग की भी ज़रूरत नहीं है, मतलब जो धान की पराली है वो जलाने की भी ज़रूरत नहीं है और लैंड के प्रिपरेशन की भी ज़रूरत नहीं है। फार्मर जो है वो एक tractor mounted super seeder machine का इस्तेमाल कर सकते हैं with a rotavator that cuts the standing stubble and mix it with the soil. ठीक है, तो उसमें जो स्टबल है उसको काटेगा वो और उसको मिट्टी के साथ मिला देगा। और इसका दूसरा भी एक इन्होंने ऑप्शन बताया कि वो हैप्पी सीडर का यूज़ भी कर सकते हैं विदाउट रोटावेटर, जो सिर्फ कट करता है और क्रॉप रेसिड्यू को फील्ड में ही छोड़ देता है। तो दोनों ही तरीके से जो सोइंग है वो बिना टिलेज के हो जाएगी। इसमें कॉस्ट और टाइम यानी कि समय और पैसा दोनों बचेगा। जो इमेजथेपियर है is to be spread along with metribuzin, ये एक सेलेक्टिव हर्बिसाइड है that is already used in wheat. जब क्रॉप 25 दिन पुरानी हो जाती है तो इसको यहाँ पर स्प्रे किया जाता है। अब ये जो इमेजथेपियर टॉलरेंट राइस और वीट हाइब्रिड्स हैं, क्या ये जेनेटिकली मॉडिफाइड है? अगला सवाल ये आता है कि क्या ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स कैटेगरी में आते हैं? ठीक है, तो इसको लेकर ये कहा गया है कि no, they just have an ALS gene that has undergone mutation. मैंने आपको शुरुआत में ही बताया ना कि इनमें एक ALS जीन है जिसका म्यूटेशन हो चुका है और ये जीन जो है वो राइस और वीट में ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, इसको कहीं बाहर से इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है। ठीक है, जैसे कि किसी सॉइल बैक्टीरिया से या किसी और अनरिलेटेड स्पीशीज से, जैसे कि आपका बीटी कॉटन के केस में इंट्रोड्यूस किया गया, या फिर जीएम मस्टर्ड क्रॉप जो अभी जिसको अप्रूवल नहीं मिला है, ठीक है, उसमें जैसे बाहर से कुछ इंट्रोड्यूस किया गया, तो इसमें ऐसा नहीं है। जो ALS जीन है that codes for an enzyme that is protein that help synthesis synthesize essential amino acids for plant growth and development. ठीक है, ALS जीन जो है बेसिकली वो क्या करता है, वो हेल्प करता है एसेंशियल अमीनो एसिड्स को सिंथेसाइज करने के लिए, जो कि प्लांट ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। अब इमेजथेपियर, अगर आप, मैंने बताया आपको, अगर आप नॉर्मल पैडी या वीट में आप इमेजथेपियर जो ये हर्बिसाइड है अगर इसको स्प्रे करते हैं तो इसमें होता क्या है कि ये उस ALS एंजाइम्स के साथ बाइंड हो जाता है। ठीक है, अब उसमें एमिनो एसिड जो है वो फिर उसका प्रोडक्शन नहीं हो पाता, एमिनो एसिड्स का प्रोडक्शन नहीं हो पाता है तो हर्बिसाइड जो है फिर वो क्रॉप को और साथ ही साथ वीड्स को दोनों को मार देता है, क्योंकि वो दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता कि कौन सी क्रॉप है और कौन सा वीड है, तो दोनों को मार देता है नॉर्मल केस में। मतलब नॉर्मल अगर आप क्रॉप यूज़ कर रहे हैं, नॉर्मल पैडी या नॉर्मल वीट, तो उसमें बेसिकली क्या होता है कि जो ये हर्बिसाइड है दैट इज इमेजथेपियर, ये ALS एंजाइम्स के साथ बाइंड करता है, उसमें एमिनो एसिड्स का प्रोडक्शन रुक जाता है और हर्बिसाइड जो है वो दोनों को, क्रॉप को भी और वीड्स को भी, दोनों को मार देता है, क्योंकि वो उनके बीच में डिस्टिंग्विश या डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता। लेकिन IARI सवाना सीड्स और महिको ब्रेड वैरायटीज और हाइब्रिड्स, इनमें जो ए एल एस जीन है उसमें एक म्यूटेशन हुआ है, ठीक है। इनका जो डीएनए सीक्वेंस है that is the order of chemical bases और letters that spell out the instructions to a cell's protein making machinery, ये ऑल्टर हुआ है यूजिंग अ केमिकल म्यूटेंट और रेडिएशन। और इसकी वजह से क्या है कि ए एल एस एंजाइम्स जो हैं, ए एल एस एंजाइम्स में अब इमेजथेपियर के लिए बाइंडिंग साइट्स नहीं है और एमिनो एसिड का जो सिंथेसिस है वो अब इनहिबिट नहीं होता, मतलब वो नहीं रुकता। इसकी वजह से जो प्लांट्स हैं can now tolerate the herbicide, ठीक है। प्लांट जो है वो हर्बिसाइड को आप टॉलरेट कर सकते हैं और हर्बिसाइड सिर्फ और सिर्फ अब वीड को मारता है, ठीक है। इसीलिए ये हर्बिसाइड टॉलरेंट वेराइटीज़ की बात की गई है, क्योंकि ये ऐसी वेराइटीज़ हैं, अगर आप नॉर्मल में इस जो इमेजथेपियर नाम का हर्बिसाइड है अगर आप नॉर्मल क्रॉप में उसको डालोगे, ठीक है, तो क्रॉप भी खत्म हो जाएगी और वीड तो खत्म हो ही जाएगी, लेकिन उसके साथ साथ क्रॉप भी खत्म हो जाएगी, तो फिर कोई फ़ायदा ही नहीं है, बेनिफिट ही नहीं है, है ना। आपने उस हर्बिसाइड को क्रॉप खत्म करने के लिए थोड़ी डाला है, वीड खत्म करने के लिए डाला है, लेकिन उसमें क्रॉप भी खत्म हो रही है। लेकिन ये जो हाइब्रिड वेराइटीज़ हैं इनमें ये फ़ायदा है कि जो ए एल एस जीन है वो म्यूटेटेड है, तो उसकी वजह से होता क्या है कि उसमें इमेजथेपियर के लिए बाइंडिंग साइट्स नहीं है, तो ये एमिनो एसिड्स का जो प्रोडक्शन है वो बंद नहीं होता। इस वजह से ये क्रॉप्स क्या है, these varieties of crops are herbicide tolerant. और इसकी वजह से अगर आप इसमें इन क्रॉप्स में अगर आप इस इमेजथेपियर जो ये है हर्बिसाइड है उसको स्प्रे करोगे तो उससे होगा क्या कि क्रॉप्स के ऊपर असर नहीं पड़ेगा और सिर्फ और सिर्फ जो वीड्स हैं वही मारी जाएंगी, ठीक है। But aren't farmers already growing rice through DSR? But अगला सवाल ये है कि क्या फार्मर जो हैं वो डीएसआर यानी कि डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस के थ्रू राइस नहीं उगा रहे हैं? तो DSR cultivation at present is based on two herbicides. जो डीएसआर का कल्टीवेशन अभी हो रहा है वो दो हर्बिसाइड्स के बेस पर हो रहा है। एक है pre emergent that is pendimethalin, जो कि within 24 hours of sowing use किया जाता है, और दूसरा है that is post emergent that is bispyribac sodium, जिसका इस्तेमाल 20 से 25 दिन के बाद किया जाता है। लेकिन ये दोनों वीड्स के अगेंस्ट इफेक्टिव नहीं है। इमेजथेपियर एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम हर्बिसाइड है जिसका वीड कंट्रोल रेंज थोड़ा सा बड़ी है और ये वैसे भी सेफर है क्योंकि ए एल एस जीन जो है वो ह्यूमंस में और मैमल्स में नहीं प्रेजेंट होता, इसीलिए केमिकल जो है वो will not bind itself to them, तो उसमें बाइंड होने का भी कोई चक्कर नहीं है। A R I A I A R I ने लगभग 200 क्विंटल ऑफ सीड्स जो है वो अपने दोनों इमेजथेपियर टॉलरेंट बासमती वेराइटीज़ की इस साल प्लांट करने के लिए दी हैं और इसकी कॉस्ट लगभग आठ के जी पर एकड़ के हिसाब से इससे लगभग 2500 एकड़ कवर हो जाएगा। सवाना सीड्स की जो राइस हाइब्रिड्स हैं ये लगभग 1500 एकड़ में पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में इनको भी प्लांट किया गया है। The adoption of DSR and ZT conferring benefits of reduced water, मैंने बताया एक तो पानी की कमी हो जाएगी, मतलब कम पानी इस्तेमाल होगा, दूसरा फ्यूल कंजम्पशन कम होगा, ठीक है, साथ ही साथ एनवायरमेंटल पॉल्यूशन नहीं होगा क्योंकि क्रॉप का रेसिड्यू बर्निंग, वो स्टबल बर्निंग नहीं होगी। Is likely to be better with herbicide tolerant technologies, ठीक है, हर्बिसाइड टॉलरेंट भी हो गया तो ये और बेहतर है। And they are not being J M G M may help to, और ये जी एम भी नहीं है, ठीक है, ये जेनेटिकली मॉडिफाइड भी नहीं है, ये भी इसमें हेल्प कर सकता है, ठीक है। चलो आई होप समझ गए आप इस आर्टिकल को भी। एग्रीकल्चर रिलेटेड आर्टिकल है इकोनॉमिक्स में, और एग्रीकल्चर वैसे भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हालांकि आर्टिकल को हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस किया है, बट कभी कभार इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे भी जा सकते हैं, या इसमें से जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है, जैसे डीएसआर के बारे में हमने बात करी, या जो ज़ीरो टॉलरेंट वीट के बारे में बात करी, सॉरी ज़ीरो टिलेज वीट के बारे में बात करी, या जो इमेजथेपियर है वो किस तरीके का हर्बिसाइड है, अगर उसके बारे में डिटेल में या ज़्यादा डीप में पूछा जाएगा तो वो ये पूछा जा सकता है कि फिर वो उसमें ए एल एस म्यूटेटेड जीन होता है, ठीक है। आई होप समझ रहे हैं आप, जिसमें अमीनो एसिड्स का इनहिबिशन नहीं होता, अगर मतलब प्रोडक्शन का इनहिबिशन नहीं होता है अगर वो हर्बिसाइड टॉलरेंट वैरायटीज़ में यूज़ किया जाता है, नॉर्मल क्रॉप में यूज़ करते हैं तो वो क्रॉप को भी ख़राब कर देता है, है ना। तो आई होप ये चीज़ें आप समझ गए, क्लियर है। चलिए, और डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस के क्या क्या बेनिफिट्स हैं वो तो आपको पता ही होंगे, है ना। यहाँ पर भी लिखा गया है कि पानी कम लगता है, फ्यूल का कंजम्पशन कम है, ठीक है, साथ ही साथ पॉल्यूशन वगैरह कम होता है क्योंकि स्टबल नहीं जलाना है। तो आई होप ये चीज़ें आप समझ गए होंगे, ठीक है। लेबर कॉस्ट वगैरह भी बचती है उसमें। चलो, तो यही सारे आर्टिकल्स थे जो आज हमें डिस्कस करने थे, इसलिए हम लोग इतना ही रखते हैं। क्लियर है? चलो, तो जाने से पहले मैं आपको फिर से बता दूं कि अगर आप लोग का बैकलॉग बचा हुआ है पुराने करंट अफेयर्स का, तो आप हमारा कोर्स जो है वो परचेज़ कर लें। जिस भी महीने का आपका बैकलॉग बच रहा है, सिक्सटी परसेंट ऑफ आप लोगों को मिल रहा है। आईना सिक्सटी कोड का यूज़ करके आप लोग परचेज़ कर सकते हैं। ये ऑफ़र आप लोगों के लिए आज रात बारह बजे तक ही रहेगा। और बाकी जो लोग मंथली कंपाइल्ड PDF नोट्स लेना चाहते हैं उनके लिए ऑप्शंस ये हैं कि अगर आप अगले साल के मेंस तक के एग्ज़ाम में फोकस कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए ये सबसे बढ़िया रहेगा कि बारह महीने का आप पैसा दीजिए और सोलह महीने का आपको यहाँ पर पीडीएफ्स मिलेंगे। टोटल सिक्सटीन मंथ्स का है सिक्स एट्टी रुपीज़ में, अराउंड फोर्टी टू रुपीज़ के आसपास पर मंथ ये पड़ता है। अगर आप अगले साल के प्रीलिम्स एग्जाम के ऊपर फोकस कर रहे हैं तो बारह महीने का आप ले सकते हैं, दैट इज़ जून दो हज़ार चौबीस से मई दो हज़ार पच्चीस तक के पी डी एफ्स आपको मिल जाएंगे ओनली एट फाइव हंड्रेड and ten rupees. और अगर आप उससे कम ड्यूरेशन का लेना चाहते हैं तो आठ महीने का थ्री फोर्टी फाइव रुपीज़ का है, चार महीने का एक सौ पचहत्तर रुपये का है। और अगर आप मंथली लेना चाहते हैं तो at less than rupees two per day, एक रुपये एक दिन का दो रुपये से कम के हिसाब से आपको मिल रहा है monthly only at fifty nine rupees. तो इस तरीके का जून का तो ऑलरेडी अवेलेबल है, जो लोग परचेज़ करना चाहते हैं वो ज़रूर करें। और जुलाई का भी बहुत जल्द हम लोग लॉन्च कर देंगे। और ये ध्यान रखिएगा कि सारे के सारे जो PDF notes हैं they are available only in English, ठीक है। चलिए, बाकी हमारे जो आईना सीरीज़ के कोर्स हैं उनमें भी आप लोग एनरोल ज़रूर करें। और मैं आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ आप लोग हमारा साथ और सपोर्ट बनाए रखें हमारे साथ, क्योंकि आजकल थोड़ा सा आप लोगों की तरफ से कंट्रीब्यूशंस कम हो गए हैं। I don't know why. आप लोगों ने एक आध महीने किया, उसके बाद अब आप लोगों को भी लगने लगा होगा कि यार हम कब तक करें, ठीक है, या हमने तो कर ही दिया एक दो बार, अब हम क्यों करें, ठीक है। तो मैंने आपको बार बार यही बात बोली है कि आपको थोड़ा सा ये जो सोच है, ये जो थॉट है, थॉट प्रोसेस है, आपको ये बदलना होगा। अगर हम आप लोगों के लिए यहाँ पर इस तरीके से लगातार एफर्ट्स कर रहे हैं, लगातार आप लोगों के लिए सेशन लेके आ रहे हैं, तो आप लोगों को भी अपना जो सपोर्ट है, जो कंट्रीब्यूशन है, वो रेगुलर करना होगा, ठीक है। मैं अदरवाइज़ आप लोगों से इस बात की मांग नहीं करता। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि genuinely I am in need of your support, ठीक है। मुझे आपके सपोर्ट की, मुझे आपके साथ की ज़रूरत है, इसीलिए मैं आप लोगों से साथ और सपोर्ट मांग रहा हूँ। तो प्लीज़ अपना साथ और सपोर्ट हमारे साथ रखें, कंट्रीब्यूशंस करते रहें। Otherwise it is going to be very difficult for me to continue with this sessions, ठीक है। अदरवाइज़ मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा कि मैं इन सेशंस को कंटिन्यू रख पाऊँ इस तरीके से यूट्यूब पर। इसीलिए मैं चाह रहा हूँ कि प्लीज़ मैं मजबूर ना हूँ यहाँ से हटने के लिए, मतलब यूट्यूब से इन सेशंस को हटाने के लिए, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि यूट्यूब पर इसी तरीके से सेशंस चलते रहें, बट प्लीज़ आप अपना कंट्रीब्यूशन जो है वो हमारे साथ बनाए रखें। इस Q R code, U P I I D का इस्तेमाल ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग करें जो भी यूट्यूब पर सेशंस देखते हैं, और प्लीज़ कंट्रीब्यूशन ज़रूर करें, ठीक है। बाकी आप हमारे ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें प्ले स्टोर से, और किसी भी वीडियो कोर्स में अगर आपने एनरोल किया हुआ है तो आप वीडियोस को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। बाकी हमारे आईना सीरीज़ के कोर्स, अच्छा यहाँ पर मैं अगस्त का कोर्स दिखाना रह गया, वो भी लॉन्च हो चुका है। इसी तरीके के सारे कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं मंथली, थ्री मंथ, सिक्स मंथ्स के, और लास्ट ईयर के भी कोर्सेज अवेलेबल, अगर आप उनमें भी एनरोल करना चाहें तो कर सकते हैं। और लास्ट ईयर का हम आपको एक बारह महीने की कंपाइलेशन PDF जुलाई दो हज़ार तेईस से लेकर जून दो हज़ार चौबीस तक की दे रहे हैं ओनली एट फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़। अगर आप इसमें भी इंटरेस्टेड हैं तो आप इसमें एनरोल कर सकते हैं, ठीक है।
बाकी प्लीज़ अपना कंट्रीब्यूशन हमारे साथ बनाए रखें। मैं आपको बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर मुझे इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती तो मैं आप लोगों के सामने खड़े होकर भीख नहीं मांग रहा होता, ठीक है। इट इज़ लिटरली ये मैं एक तरीके से आप लोगों से भीख मांग रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करें, आप लोग अपना कंट्रीब्यूशन दें। अगर आप लोग कंट्रीब्यूशंस नहीं करेंगे तो it is really really going to be difficult, ठीक है। फिर मैं इस तरीके से सेशंस यूट्यूब पर नहीं ले पाऊँगा, ये मैं आपसे मतलब साफ तौर पर कह रहा हूँ, कोई छुपी हुई बात नहीं है, ठीक है। क्योंकि पिछले कुछ समय से मैं देख रहा हूँ कि कंट्रीब्यूशंस एक तरीके से ऑलमोस्ट निल हो चुके हैं आप लोगों की तरफ से, आई डोंट नो वाई, ठीक है। हम लोगों ने चैनल शिफ्ट किया, आप लोगों को उसकी वजह से लग रहा है कि अब तो बड़े चैनल पर आ गई चीज़ें, अब तो बहुत कुछ बढ़िया चलने लगेगा। बढ़िया चलने लगेगा तो ठीक है, आप लोग कंट्रीब्यूशंस कम कर दीजिएगा, बट अभी जब तक बढ़िया नहीं चल रहा है तब तक तो आप देख रहे हैं ना कि व्यूज़ वगैरह अभी भी वीडियोज़ पर उतने ही हैं। तो जब तक वो चीज़ें नहीं अगर सॉर्ट आउट होती हैं तो तब तक तो आप लोग अपना कंट्रीब्यूशन करते रहें। हाँ, जिस दिन वीडियोज़ में पाँच हज़ार व्यूज़ आने शुरू हो जाएंगे उस दिन बंद कर दीजिएगा कंट्रीब्यूशन, चाहे भले ही आप, लेकिन प्लीज़ तब तक तो करें। ये मेरी आप लोगों से गुजारिश है और प्लीज़ इट्स अ रिक्वेस्ट, ज़रूर अपना कंट्रीब्यूशन जो है वो यहाँ से दें। चलिए, तो अगर आपको आज का सेशन पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपना कमेंट्स वगैरह ज़रूर करें। आप लोग कमेंट्स भी बहुत कम कर रहे हैं, कमेंट्स भी ज़्यादा से ज़्यादा करें। और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो भी ज़रूर कर लें, अपने फ्रेंड से भी करवाएं। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिल सकें, और साथ ही साथ अपना कंट्रीब्यूशन जो है वो भी हमारे साथ बनाए रखें। Highlighted Articles के लिए current affairs OOkul Telegram channel join करें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर करंट अफेयर्स OOkul सर्च करके भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर इस क्यू आर कोड को स्कैन करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी कल को फिर से मिलेंगे इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़ एनालिसिस की आईना सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखें। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.